दोस्तों 2020 में hacking अपनी चरम सीमा पर है। मैंने और मेरे टीम सहयोगी ने ड्यूरेशन ऑफ दिस लॉकडाउन करीब बारह लाख अड़सठ हज़ार रुपये की रिकवरी की, जो हैकरों द्वारा या स्कैमरों द्वारा पैसा चुराया गया था। हमने बहुत सारी स्ट्रेटेजी बनाई, बहुत सारे प्लान्स किए एंड उसके अलावा हमने पुलिस को इन्फॉर्म किया एंड पुलिस को इन्फॉर्म करने के साथ साथ हमने कुछ पर्टिकुलर पोर्टल्स पे भी रजिस्टर्ड किया जहाँ से हमें पैसे वापस आए। तो मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आपके साथ कोई स्कैम होता है या फिर आपके साथ कोई फ्रॉड होता है तो आप अपने आप को कैसे टैकल कर सकते हो। नंबर फर्स्ट, आप cyber crime dot G O V dot in portal पर जाके अपनी कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हो। वहाँ उस हैकर के बारे में भी लिख सकते हो कि किस नंबर से आपको फ़ोन आया, किस नंबर से आपको व्हाट्सएप आया, या फिर वो Facebook आईडी से आपको किस Facebook आईडी से आपको रिक्वेस्ट आया, वो सारी चीज़ें आप वहाँ ऐड कर सकते हो। सेम थिंग, ये कंप्लेन रजिस्टर करने के बाद में आप बैंक में जाके एक लेटर हेड पे एक कंप्लेन दे सकते हो कि मेरा account number this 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 and transaction ID mention कीजिए उसके अंदर और बताइए बैंक को कि इस ट्रांजेक्शन आईडी का पैसा किसी हैकर द्वारा चुराया गया है। अभी एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये सब प्रोसेस और होने के बाद में आप आरबीआई को भी इन्फॉर्म कर सकते हो। आप R B I dot G O V dot in website पे जाकर वहां जाके आप कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हो। वहां कंप्लेन रजिस्टर करने के बेनिफिट्स ये होते हैं कि आपका पैसा बहुत जल्दी जो hackers निकाल लेते हैं अपने अकाउंट से वो फ्रीज हो जाता है और जैसे ही आप कंप्लेन रजिस्टर करते हो आपको नेक्स्ट डे पुलिस का कॉल आ जाता है और आपको पुलिस का कॉल आने के बाद में नियरेस्ट पुलिस वाले आपको एफआईआर के लिए बुला लेते हैं और ये प्रोसीजर इतना फास्ट हो जाता है कि आपके पैसे रिकवरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। आपको तीन ही चीज़ याद रखनी है। एक नंबर फर्स्ट, आपको cyber crime dot G O V dot in पर एक कंप्लेन करना है। नंबर सेकंड, आपको बैंक में एक कंप्लेन देना है एंड थर्ड, आपको R B I dot G O V dot in पर रजिस्टर करना है। इन तीनों प्रोसीजर से आप बहुत ही ईजी सॉल्यूशंस में आप अपने पैसे रिकवर कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, आपको जो ध्यान रखने की जो ज़रूरत है सबसे ज़्यादा वो ये है कि अगर आपको फेक अकाउंट से ईमेल्स आते हैं तो आप उन ईमेल्स को वेरीफाइड कीजिए कि ये ईमेल्स जेन्युइन है या फेक है। नंबर सेकंड, आपके पास अलग-अलग तरीके के एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं और जिनमें कि आपको कुछ पैसे देने की, इनाम जीतने की या लॉटरी देने की बात कही गई हो, उन पे आप प्लीज़ ध्यान न दें। अगर आप उन पे ध्यान देते हैं तो आप एक बहुत बड़े स्कैम का शिकार बन सकते हैं। नंबर थर्ड, जब आपसे कोई बोलता है कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो गया है तो आप अपने बैंक में जाके उसको क्रॉस चेक कराएं कि मेरा सच में अकाउंट ब्लॉक हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आपको कोई अननोन कॉल आता है और आपको वो इन्फॉर्म कर रहा है कि आप, आपके अकाउंट से पैसे ब्लॉक हो गए हैं, आपको कार्ड चालू करने के लिए आपको ओटीपी शेयर करना पड़ेगा, प्लीज ऐसा ना करें। जब आपके पास किसी भी तरीके का कोई एप्लीकेशन जो कि अनऑथराइज तरीके से आपके फ़ोन में डाली जाती है, चाहे वो टीम व्यूअर है, चाहे वो एनी डेस्क है, ऐसी एप्लीकेशंस को डालकर भी आपके अकाउंट से पैसे निकाले जा सकते हैं। तो ये पांच चीज़ों का आप ध्यान रखिए और आप जब भी, भी कोई वेबसाइट विजिट करते हैं आप देख लीजिए उसके सामने एच टी टी पी एस लगा हुआ है कि नहीं हुआ। ये छोटी छोटी चीज़ें ही आपके कई सालों की मेहनत के पैसों को बचा सकती हैं। सुरक्षित रहें, सेफ रहें, सलामत रहें। Thank you very much.